नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Consolidation of Mughal empire chapter चल रहा है और यहाँ पे हम लोग बात करेंगे रिलेशंस विद द राजपूत। मुगलों के राजपूत के साथ क्या रिलेशंस थे, खासकर Akbar के राजपूत के साथ क्या रिलेशंस थे, इसके बारे में यहाँ पे बात की जाएगी। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, Akbar की जो पॉलिसी थी राजपूत की तरफ वो काफी फोर्थ गिविंग थी। भले ही Akbar अपने इलाके को एक्सपेंड कर रहा था, बट वो राजपूत रूलर्स को उतनी ही ऑनर और उतनी ही इज्जत भी दे रहा था। जो भी पावरफुल राजाज थे, जमींदार थे देश के, वो उनको Akbar अपने डोमेन में ले आया। लेकिन इसकी शुरुआत हुई थी आपकी किससे? हुमायूं से। जब हुमायूं भारत वापस लौट के आया था तो उसके बाद उसने राजपूत प्रिंसिपैलिटीज के ऊपर अपना कब्जा जमाने की कोशिश की। और सबसे खास बात यहाँ पे क्या किया कि ये बात हुमायूं से शुरू हुई है जो बाद में Akbar ने अपॉइंट की है। अबुल फजल ने बोला कि भाई जमींदारों का, राजपूत का, जो कि अपने आप में बहुत ऑनरेबल थे, उनके ऊपर अगर जीतना है तो उनको इज्जत दो और उसके साथ साथ Matrimonial Relations उनके साथ स्थापित करो। तो आप देखेंगे कि जमाल खान मेवाती, हसन खान मेवाती नाम का एक बहुत बड़ा जमींदार हुआ करता था इंडिया के अंदर। उसका जो कजिन था जमाल खान मेवाती, जमाल खान मेवाती भी एक बहुत बड़ा जमींदार था। उसने अपनी बेटी की शादी हुमायूं से करवा दी, ठीक है। और हुमायूं की अंदर सर्विस में ही था बैरम खान, बैरम खान जो कि बाद में Akbar का मेंटर बनेगा। उसने क्या किया कि अपनी यंगर सिस्टर की शादी बैरम खान के साथ करवा दी। तो समझिए, अब ये हसन खान मेवाती तो एक मुस्लिम था, तो राजपूत में ये प्रॉब्लम जरूर हुई थी कि भाई मुगलों के साथ आप शादी कर रहे हो तो एक हिंदू लड़की की मुस्लिम राजा के साथ शादी हो रही है, तो वहां पे थोड़ी प्रॉब्लम्स हुई थी। लेकिन एक समय के बाद जब पॉलिटिक्स की बात आती है, राजपाट की बात आती है, तो फिर एक लड़का और एक लड़की की इंडिविजुअल कोई हैसियत नहीं होती है, वहां पे बस एक राजकीय अरेंजमेंट होता है। तो शुरुआत में हुमायूं ने शादी की किसके साथ? तो भाई जो आपकी हसन खान मेवाती था, सॉरी हसन खान मेवाती का जो कजिन था जमाल खान मेवाती, जमाल खान मेवाती ने अपनी एक डॉटर की शादी करवा दी हुमायूं के साथ और अपनी बहन की शादी करा दी बैरम खान के साथ। तो क्या हो गया कि भाई जमाल खान मेवाती का हुमायूं के साथ, मुगलों के साथ एक मैट्रिमोनियल रिश्ता हो गया, तो दोनों के बीच में लड़ाई नहीं होगी। इससे हुमायूं की मतलब मुगलों की भी जो रिस्पेक्ट थी बनी रही, ठीक है भाई उनके शादी हो रही है बेटी के साथ, सामने वाला अपनी बेटी दे रहा है तो रिश्ता जुड़ रहा है फैमिली का, तो एक दूसरे के ऊपर अटैक नहीं होगा, लड़ाई को कुछ समय के लिए अवॉइड कर सकते हैं। लेकिन इस प्रकार के Matrimonial Alliances लंबी शांति लेके नहीं आते। लेकिन इस प्रकार के Matrimonial Alliances Akbar समय, Akbar के समय पे लंबी शांति लेके आए थे। Akbar ने हुमायूं की इसी पॉलिसी को कंटिन्यू किया था। आम्बेर का जो राजा था ना भारमल, वो Akbar के कोर्ट पे आया। एक्सेशन के बाद जब Akbar का उसके राज पे राज हो गया तो भारमल अम्बेर का जो राजा था वो Akbar के कोर्ट पे आया। उसने देखा कि भाई Akbar उसे बहुत इज्जत दे रहा है और Akbar उसको इज्जत इसलिए दे रहा था क्योंकि भारमल ने किसी पर्टिकुलर इंस्टेंस में इन राजपूतों ने अपनी ताकत का मुजाहरा किया था। देखिए राजपूत के अंदर हिम्मत बहुत थी, ताकत बहुत थी, हिम्मत बहुत थी। अब वो अलग बात है कि Akbar जैसा पॉलिटिकल फोरसाइट नहीं थी उनकी, आपस में लड़ते रहते थे, एक बड़ा अंपायर स्थापित नहीं कर पाए। अब वो अलग बात है कि इब्राहिम लोदी को हराने के लिए बाबर ना आया होता और राणा सांगा की इब्राहिम लोदी से लड़ाई होती और राणा सांगा जीत जाता तो क्या पता एक मुगल अंपायर ना स्थापित होके एक बहुत बड़ा राजपूत अंपायर स्थापित होता नॉर्थ इंडिया के बीच में। लेकिन खैर हिस्ट्री अपना टर्न लेती है और जो होना होता है वो हो ही जाता है। तो आप देखोगे कि पंद्रह सौ बासठ में भारमल से खुश होकर Akbar ने उसको बुलाया। ओवरऑल भारमल को काफी रिस्पेक्ट दी। भारमल Akbar के अंदर काम कर रहा था। भारमल को जब मुगल गवर्नर परेशान कर रहा था तो उस समय पर Akbar ने भारमल की मदद की। ये सब चीजें हो रही थी। भारमल ने अपनी छोटी बेटी हरकाबाई की शादी करवा दी किसके साथ? Akbar के साथ। तो ये Matrimonial Alliance था और ऐसे बहुत सारे राजपूत प्रिंसिपल के साथ, प्रिंस, प्रिंसेस के साथ यहाँ पे Akbar ने आपके Matrimonial Alliances किए। तो देखिए ये जो शासक हुआ करते ना दिल्ली सल्तनत के, मुगलों के, इनकी बहुत बीवियां होती थी। हरम में ज्यादातर जो औरतें हैं इनकी बीवियां हुआ करती थी, मतलब हजारों की तादाद में औरतें इनकी हरम में हुआ करती थी। सिर्फ बीवियां ही नहीं होती थी, इनकी माएँ, इनके रिश्तेदारों में जो औरतें हैं वो सब इनके हरम में रहा करती थी। एक और बात, हिंदू प्रिंसेस और मुस्लिम राजा के बीच में जो शादी की प्रथा थी, ऐसा नहीं है कि ये मुगलों से शुरू हो रही है, पहले भी ऐसे बहुत से इंस्टेंसेस यहाँ पे देखे गए। ऐसे कौन से इंस्टेंसेस देखे गए? तो भाई देखिए, चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में जो मालदेव नाम का पावरफुल रूलर था जोधपुर का, उसने अपनी बेटी बाई कनका की शादी की थी सुल्तान महमूद ऑफ गुजरात के साथ। फिर एक लाल बाई करके बेटी थी, उसकी शादी हुई थी सूर रूलर इस्लाम शाह शूर के साथ। फिर भारमल ने अपनी बड़ी बेटी की शादी की थी हाजी खान पठान के साथ। ओवरऑल तो इसका क्या मतलब है? इन सब चीजों का मतलब ये कि जो मैरिजेस होती थी ना, ये एक प्रकार का पॉलिटिकल सेटलमेंट होता था स्टेबल पर्सनल रिलेशंस करने के लिए। तो कोई मुस्लिम सुल्तान आके हिंदू राजघराने को पूरा का पूरा हथियार ना ले, तो हिंदू राजघराना क्या करता था कि एक लड़की की बलि दे देता था कि जाओ भाई इसकी शादी कर दो तो एक अच्छे रिलेशन हो जाएंगे। लेकिन देखिए, केवल एक लड़की की शादी करने से stable matrimonial relations, long term personal relations को स्टेबल नहीं कर सकते थे। ठीक है, लॉन्ग टर्म में अगर किसी स्ट्रेटेजिक चीज को लेके इन रजवाड़ों के बीच में लड़ाई होनी होगी तो वो हो ही जाएगी। हाँ, इन लड़कियों की अब एक बार शादी हो जाती थी तो ज्यादातर केसेस में कभी अपने घर लौट के नहीं आती थी, ये जहां जाती थी वहीं की हो जाती थी और उनको वहां पे कन्वर्ट करके मुस्लिम बना दिया जाता था। Akbar एक ऐसा राजा था जिसने अपनी हिंदू वाइफ को बोला कि तुम्हें धर्म परिवर्तन करने की जरूरत नहीं है, तुम अपने मन हिसाब से पूजा कर सकते हो। Akbar ने रॉयल पैलेस के अंदर इनको मंदिर बनाने की इजाजत दी। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी सोच है, इसीलिए Akbar को आज की डेट में इतना रिस्पेक्ट किया जाता था।
ओके, और Akbar ने इनको बहुत इज्जत दी। इस प्रकार की इज्जत पहले के Matrimonial Alliances में गर्ल्स को मिली हो इसकी कोई गारंटी नहीं है। ठीक है भाई। इनफैक्ट भारमल जो था, भारमल का जो बेटा था भगवंत दास, वो 5000 मनसबदारी बना Akbar के अंदर, और जो ग्रैंडसन था मान सिंह वो 7000 मनसबदारी। मतलब ओवरऑल आप कह सकते हो कि Akbar ने हिंदू राजे रजवाड़ों के साथ जो भी अपना एसोसिएशन किया उसके बाद उनको बहुत इज्जत दी, और इस इज्जत के चलते Akbar को फायदा बहुत हुआ, क्योंकि इन राजपूत की लॉयल्टी बढ़ गई Akbar के लिए। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी मदद मिलती है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो 7000 मनसबदारी की बात की जाए तो मान साहब के पास 7000 की मनसबदारी थी। मान सिंह के अलावा एक ही ऐसा पर्टिकुलर इंडिविजुअल था जिसके पास 7000 की मनसबदारी थी, और वो था अजीम खान, अजीज खान कोका, जो कि Akbar का फॉस्टर ब्रदर था। Akbar के इनिशियल राज के दौरान तो मैक्सिमम मनसबदारी ही 5000 की थी, 7000 की तो लेटर दौरान में आई है। Akbar के राज के लेटर जो पीरियड है उसमें ये 7000 की मनसबदारी आई है। केवल दो लोगों के पास 7000 की मनसबदारी रही है, अजीज खान कोका और मान सिंह। याद रखिएगा इस बात को, इस प्रकार के कुछ एमसीक्यूज बन सकते हैं यूपीएससी के अंदर, यूपीएससी इस प्रकार के सवाल पूछ देता है। फिर आगे, Akbar emphasized its special relationship with the Kachwaha ruler in other ways. Kachwaha मतलब ये जो आपकी वाइफ आई थी Akbar की, हिंदू प्रिंसेस और मान सिंह, ये सब कचवाहा ही रूलर थे, कचवाहा ही डायनेस्टी के थे आपके राजपूत के अंदर। फिर आप देखोगे जो दनियाल, जो कि इन्फेंट प्रिंस था, बेटा था Akbar का, इसको आम्बेर भेजा गया था, और आम्बेर में जो भारमल की वाइफ थी उन्होंने ही दनियाल को पढ़ा लिखा के बड़ा किया था। ओवरऑल दनियाल की परवरिश आम्बेर में हुआ था। 1572 में when Akbar dashed to Gujarat, Bharmal was placed in charge of Agra, where all the royal ladies were residing. A signal order given only to nobles who were either relations or close confidants of the emperor. अब समझिए, एम्परर हमेशा एक जगह पे तो रह नहीं सकते, उनको किसी एक्सपेडिशन के लिए कहीं जाना है, कहीं जाना है। ऐसे केसेस में जो सुल्तान का हरम था, मतलब बादशाह का जो हरम था, Akbar का जो हरम था, जहां पे सारी रॉयल लेडीज रहती थी, Akbar की माँ, Akbar की वाइफ, Akbar की बहनें, तो उस पर्टिकुलर रॉयल हाउस होल्ड्स में उन वुमेन की रिस्पॉन्सिबिलिटी देना, इसकी जिम्मेदारी दी गई भारमल को, क्योंकि वुमेन के साथ एक डिग्निटी, एक ऑनर जुड़ी हुई होता है। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यह था कि Akbar को भारमल के ऊपर बहुत भरोसा था, Akbar ने भारमल के ऊपर बहुत कॉन्फिडेंस दिखाया, और ऐसा कॉन्फिडेंस बहुत नजदीक लोगों को ही दिया जाता था। मतलब Akbar अपने एडमिनिस्ट्रेशन में धर्म को इंपॉर्टेंट मानता ही नहीं था, और इसीलिए आज की डेट में Akbar को हमेशा याद किया जाता है। किसी और मिडवल किंग को इतना नहीं याद किया जाता है जितना Akbar को याद किया जाता है। और उसने धर्म के ऊपर उठ के चीजें करने की कोशिश की है, और कोई भी और राजा, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो, इतना धर्म के उठ के ऊपर चीजें कर पाया हो और सक्सेसफुल हुआ हो, ऐसे कोई एग्जाम्पल हमको हिस्ट्री में देखने को नहीं मिलते।
ओके, अच्छा, Akbar के साथ एक और खास बात थी कि ऐसा नहीं था कि Akbar Matrimonial Relations को एक प्री कंडीशन बनाना चाहता हो, मतलब हर केस में वो Matrimonial Relations को प्री कंडीशन बनाया, ऐसा नहीं था। तो किसी राजपूत प्रिंसिपैलिटीज के साथ रिश्ते जोड़ने के लिए शादी करेंगे तुम्हारी लड़की के साथ, ऐसी कोई प्री कंडीशन नहीं थी। तो रणथंभौर के जो हदास थे, ऐसा इनके साथ कोई Matrimonial Relation नहीं था, बट फिर भी Akbar की इनके साथ अच्छी बनती थी। फिर गढ़ कटंगा के जो राव सुरजन हाडा थे, ये 2000 मनसबदारी पे पहुंचे, बट इनके कोई Matrimonial Relation नहीं थे। ना ही आप देखोगे कि सिरोही और बांसवाड़ा की जो राजा थे राजपूत, इनके Akbar के साथ कोई Matrimonial Relations थे। तो Akbar के Matrimonial Relations पे डिपेंड नहीं करती थी Akbar की पॉलिसी और अच्छे रिलेशन। Matrimonial Relation बस एक जरिया था, ठीक है, कि हाँ भाई चलो अगर कोई अपनी बेटी की मन से शादी कर रहा है तो कर लेंगे, शादी नहीं हुई तो रिश्ते खराब कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। Akbar की राजपूत पॉलिसी में जैसे कि मैंने आपको बताया बहुत ब्रॉड रिलीजियस टॉलरेशन था, जिसके चलते ओवरऑल Akbar को यहाँ पे बहुत आप कह सकते हो इज्जत की जाती थी। 1564 में Akbar ने जिजिया अबॉलिश कर दिया, ठीक है। जिजिया का प्रयोग करते थे उलामा, जो मुस्लिम प्रीस्ट होते थे, वो नॉन मुस्लिम्स को ह्यूमिलिएट किया करते थे, मुस्लिम डोमिनेशन और सुपीरियॉरिटी को दिखाया करते थे। एक प्रकार का पिलग्रिम टैक्स था, लोगों को पूजा के करने के ऊपर, अपने रिलीजियस प्लेसेस जाने के ऊपर लगाया जाता था पिलग्रिम टैक्स, जिजिया। इनफैक्ट नॉर्मल केसेस में बहुत बार जिजिया लगाया जाने लगा। Akbar ने जिजिया को बैन कर दिया, उसने बोला किसी भी प्रकार का कोई भी पिलग्रिम टैक्स या जिजिया नहीं लगाया जाएगा। तो पिलग्रिम टैक्स, खैर पिलग्रिम टैक्स और जिजिया अलग भी थे। अगर कोई नॉन मुस्लिम है तो उसको वैसे ही जिजिया देना पड़ता था, हालांकि कोई बहुत ज्यादा नहीं था होता था जिजिया, लेकिन सब्जेक्ट्स के बीच में डिस्क्रिमिनेशन था। धर्म के आधार पे यहाँ पे कोई टैक्स दे रहा था और कोई टैक्स नहीं दे रहा था, ठीक है। फिर क्या होता था कि मान लो मुगलों ने किसी राजपूत प्रिंसिपैलिटी पर अटैक हुआ और वहां सब हार गए, तो वहां पे जबरदस्ती सबको मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट कराओ, इस प्रकार की पॉलिसीज को भी यहाँ पे Akbar ने बंद कर दिया। पहले दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों के समय पे इस प्रकार की पॉलिसीज बहुत मतलब करी जाती थी। फिर नेक्स्ट बात की जाए, चित्तौड़ जीतने के बाद ज्यादातर राजपूत रूलर्स ने Akbar की सुजरेनिटी को मार लिया और उसको पर्सनल होमेज देने लगे। पर्सनल होमेज का मतलब क्या होता था कि राजपूत पूरे बंदोबस्त के साथ जाके आगरा में Akbar की कोर्ट में जाते थे, उसको गिफ्ट्स वगैरह देते थे, जहां पना हम आपकी सेवा में हाजिर हैं, इस प्रकार से दो तीन सलाम माने, ठीक है ना, उनके सामने झुके, और ये होता था पर्सनल होमेज, ठीक है। जैसलमेर और बीकानेर के भी रूलर्स ने Akbar के साथ Matrimonial Relations बनाए। एक ऐसा स्टेट था राजपूत स्टेट जिसने Akbar के साथ किसी भी प्रकार के रिलेशन बनाने से और Akbar के सामने पर्सनल होमेज देने से क्लियर कट मना कर दिया, और वो था मेवाड़। ओके, मेवाड़ के राणा ने बोला भाई मैं नहीं झुकूंगा Akbar के सामने, ठीक है। तो चित्तौड़ और उसके आसपास का जो प्लेन इलाका था वो मुगल डोमिनेशन के अंदर आ चुका था, लेकिन मेवाड़ में जो उदयपुर के आसपास का जो हिली इलाका था ना, वो जो मेवाड़ के राणा थे उनके कंट्रोल में था, और वो Akbar के सामने नीचे झुकने को तैयार नहीं था।
पंद्रह में राणा उदय सिंह के बाद गद्दी पर बैठे राणा प्रताप, और राणा प्रताप के पास Akbar ने बहुत सारे एम्बेसीज भेजे, अपने कुछ दूत भेजे और राणा प्रताप से बोला कि आप हमारे पास आ जाओ, हमारे नीचे आ जाओ, हमें पर्सनल होमेज दो और आप अपने इलाके में राज करो, हम आपको कुछ भी नहीं बोलेंगे। और इन एम्बेसीज में जो भी दूत, जो भी एम्बेसडर्स Akbar की तरफ से भेजे जा रहे थे यहाँ पे मेवाड़ में राणा प्रताप के पास, इसमें एक मान सिंह भी थे। तो मान सिंह बड़े जोशो खोश से पहुंचे Akbar का संदेश लेके कहाँ पे, राणा प्रताप के पास। राणा प्रताप ने खूब इनको प्यार से स्वागत किया, लेकिन at the same point of time Man Singh को ये बोल के भी ह्यूमिलिएट तो किया ही होगा कि तुम मुगलों की गुलामी कर रहे हो, मुसलमानों की गुलामी कर रहे हो, ये सब चीजें थी। लेकिन हालांकि ये जो राणा प्रताप थे ये काफी दिमाग वाले इंसान थे, इनको पता था कि सीधे सीधे पंगा भी सही नहीं है। तो शुरुआत में तो इन्होंने मान सिंह से अच्छे से बात की। ओवरऑल किसी को ह्यूमिलिएट करना, उल्टा सीधा बोलना, शिवैरलेस तरीके से बकवास करना, किसी के साथ कर्टिस तरीके से एक्ट ना करना, ये राणा प्रताप के नेचर में नहीं था। राणा प्रताप एक ट्रू राजपूत थे और अपने अपोनेंट्स को भी बहुत इज्जत देते थे। अच्छा, कुछ स्टोरीज के हिसाब से ये भी बोला जाता है कि भाई राणा प्रताप ने यहाँ पे मान सिंह की बेइज्जती की, लेकिन बहुत सारे हिस्टोरियंस का ये बोलना है कि राणा प्रताप एक बहुत सुलझे हुए इंसान थे, उन्होंने बेइज्जती नहीं की थी। कुछ हिस्टोरियंस का बोलना है कि मान सिंह को बहुत बुरी तरीके से बेइज्जत किया कि भाई तुम तो मुगलों के लिए काम कर रहे हो, मुसलमानों के हाथों बुक गए हो। तो अलग अलग अकाउंट्स हैं। हालांकि यहाँ पे सतीश, ये आपका सतीश चंद्रा मिडल हिस्ट्री में लिखा हुआ है कि मान सिंह की बेइज्जती नहीं की थी। एक समय पे तो शायद ऐसा हुआ कि डील नक्की सी लग रही थी कि हाँ भाई राणा प्रताप सुजरेनिटी मान लेंगे मुगल की। हालांकि शुरुआत में काफी प्रॉब्लम हुई, पहले मान सिंह आए Akbar की तरफ से, मान सिंह के बाद फिर भगवंत दास आए, भगवंत दास के बाद फिर राजा टोडरमल आए। एक समय पे ऐसा लगा कि राणा प्रताप तैयार थे यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज के लिए। राणा प्रताप ने एक समय पे Akbar के द्वारा भेजा हुआ इंपीरियल रोब अपने कंधे पर पहना भी, बट पर्सनल होमेज देने को तैयार नहीं थे राणा प्रताप। तो राणा प्रताप जी हुजूर जी हुजूर करते हुए मुगल बादशाह Akbar के दरबार में जाएं, वहां पे झुक के सलाम करें मुगल बादशाह को, ये राणा प्रताप की खुद की पर्सनल ईगो और उनकी खुद की पर्सनल रिस्पेक्ट के अगेंस्ट था। तो इसके चलते आप देखोगे कि मेवाड़ मुगलों के लिए एक प्रॉब्लम होने वाला था, ठीक है। अच्छा, सबसे खास बात एक और थी कि देखिए राणा प्रताप को एक और बात से प्रॉब्लम थी, चित्तौड़ पर मुगलों का कब्जा हो चुका था और राणा प्रताप को यह बात पसंद नहीं आ रही थी। राणा प्रताप ये नहीं चाहते थे कि चित्तौड़ के ऊपर मुगलों का कब्जा हो, लेकिन वो सीधे सीधे मुगलों से पंगा भी नहीं ले सकते थे, तो थोड़ा बीच में रुके हुए थे, एकदम से पंगा भी नहीं ले रहे थे और एकदम से मुगलों के सामने सर भी नहीं झुका रहे थे। 1976 में क्या हुआ, सॉरी पंद्रह सौ छिहत्तर, नाइनटीन बोल गया गलती से, पंद्रह सौ छिहत्तर में Akbar क्या है कि वो अजमेर गया, ठीक है।
और अजमेर में जाके Akbar ने क्या बोला, राजा मानसिंह से कहा कि तुम 5000 की फोर्स के साथ राणा प्रताप के अगेंस्ट चढ़ाई करो। तो अब आप कह सकते हो कि लड़ाई सी यहाँ पे शुरू होने वाली थी। राणा प्रताप अपने आप में खुद बहुत काबिल थे, उनको पता चल गया कि Akbar की तरफ से अटैक आने वाला है। तो चित्तौड़ की एक बहुत मेजर टेरिटरी जो कि रास्ते में पड़ती जब Akbar की आर्मीज अटैक करती, उसको तबाह कर दिया। कहते हैं ना कि एक स्ट्रेटजी होती जिसको बोला जाता है, स्ट्रेटजी को आप बोलते हैं स्कॉर्च्ड अर्थ पॉलिसी। यहाँ पर scorched, S C O R C H E D, scorched earth policy. Scorched earth policy में क्या होगा कि मान लो कोई एक ऐसा पर्टिकुलर इलाका है जहां पे कोई अटैक करने वाला है, तो उस इलाके में जितने भी फूड वगैरह के रिजर्व हैं उनको डिस्ट्रॉय कर दो, जितने भी पेड़ हैं उनको काट दो, पानी के सोर्सेज में आप जहर मिला दो, तो अंदर जो आर्मीज एंट्री मार रही हैं वो पानी पिएंगी तो मर जाएंगी, खाने के वहां पे कोई अवेलेबिलिटी है नहीं। तो जिस जमीन पे कोई पर्टिकुलर पर्सन अटैक कर रहा है उस जमीन को इनहेबिटेबल बना दो, उसको तबाह कर दो। तो चित्तौड़ में ये काम किया यहाँ पे किसने, राणा प्रताप ने, ताकि मुगल फोर्सेस जब चित्तौड़ में एंट्री मारे बिल्कुल राणा प्रताप के डोमिनेंस के बॉर्डर पे, तो वहां पे ना उनको खाना मिले ना प्रॉपर फॉडर मिले। प्लस उदयपुर के आसपास का इलाका थोड़ा पहाड़ी था, तो वहां पे जो भी प्रोसेस थे वहां पे राणा प्रताप ने अपनी आर्मी वगैरह बैठा दी और दोनों के बीच में हल्दी घाटी में एक बड़ा भयंकर जंग हुई। ओके, कुंभलगढ़ के पास, कुंभलगढ़ से ज्यादा दूर नहीं थी, कुंभलगढ़ राणा प्रताप की यहाँ पे कैपिटल थी। ओके, अच्छा, ऐसा नहीं था कि यहाँ पे राजपूत फोर्सेस अकेली थी। और मैं आपको बता दूं, बहुत सारे राजपूत तो Akbar की तरफ से लड़ रहे थे, तो बहुत सारे लोग इसको Hindu versus Mughal, Hindu versus Muslim battle समझते, बट ये हिंदू वर्सेस मुस्लिम बैटल नहीं है, जो कि Akbar की तरफ से बहुत सारी राजपूत फोर्सेस लड़ रही थी और यहाँ पे राणा प्रताप की तरफ से एक अफगान कंटिंजेंट लड़ रहा था, अफगान फोर्सेस लड़ रही थी। और इन अफगान सोर्सेस को लीड कौन कर रहा था? हकीम खान सूर। तो समझिए, राणा प्रताप की तरफ से हकीम खान सूर बहुत सारे अफगान सोल्जर्स को लेकर लड़ रहा है और Akbar की तरफ से राजा मानसिंह जैसे बहुत सारे राजपूत राजपूत फोर्सेस को लेकर लड़ रहे हैं। तो मुगलों की जो आपकी राणा प्रताप के अगेंस्ट लड़ाई हुई है, सो कभी-कभी हिंदूज वर्सेस मुस्लिम लड़ाई भी देखा गया है। ये एक्चुअली में हिंदू वर्सेस मुस्लिम लड़ाई नहीं थी, ये एक स्ट्रेटेजिक लड़ाई थी जो कि एरिया की ऑक्यूपेंसी के लिए हो रही थी। इसको इंडियन वर्सेस फॉरेनर्स की लड़ाई भी आप नहीं बोल सकते हो, क्योंकि Akbar ने भारत देश को ही अपना माना था, वो किसी बाहर के देश के आके सेटल नहीं हुआ था, वो ऑलमोस्ट यहीं पैदा हुआ था और यही इसी को उसने अपनी जगह माना था। फिर भाई आप देखोगे कि राणा की कुछ एक भील्स की फोर्स भी मदद कर रही थी। राणा की फोर्सेस लगभग 3000 की थी, ठीक है। शुरुआत में तो ये राजपूत और अफगान का जो कॉम्बिनेशन था इसने मुगल फोर्स को पीछे की तरफ ढकेला, लेकिन Akbar खुद यहां पे आया था इस एक्सपेडिशन को लीड करने के लिए। तो जब मुगल फोर्सेस को पता चला कि खुद बादशाह Akbar यहां पे आए हैं, तो ओवरऑल मुगल फोर्स के अंदर एक अलग ही प्रकार की जील सी आ गई और राजपूत यहां पे हारने लगे, मुगल यहां पे जीतने लगे। फाइनली में राणा प्रताप यहां से भाग जाएंगे, मुगल फोर्सेस राणा प्रताप के पीछे नहीं पड़ेंगी, बट ओवरऑल एक बड़ा इलाका राणा प्रताप के डोमिनेंस का मुगलों के कब्जों के अंदर चला जाएगा। ओके, ये एक ऐसा समय था जब राणा प्रताप ने सीधे सीधे पिच्ड बैटल किया मुगल के साथ। अब समझिए बात को, ये वो बैटल था जहां पे राणा प्रताप गुरिल्ला वॉरफेयर नहीं कर रहे थे। यहाँ पे राणा प्रताप क्या कर रहे थे, सीधे सीधे फ्रंटल अटैक, इधर से मुगल अटैक कर रहे हैं, इधर से राणा अटैक, और खुले मैदान में लड़ाई हो रही है। तो पिच्ड बैटल था और इस पिच्ड बैटल में राणा प्रताप ऑलमोस्ट हार गए। लेकिन राणा प्रताप अभी एलिमिनेट नहीं हुए, ठीक है ना। भले ही बैटल ऑफ हल्दी घाटी में यहाँ पे राणा प्रताप हार गए, लेकिन राणा प्रताप की अभी भी उम्मीद है कि वो Akbar को हरा देंगे, वो मुगलों को यहाँ पे हरा देंगे। और अब वो जिस प्रकार की लड़ाई को अडॉप्ट करेंगे उसको बोला जाता है गुरिल्ला वॉरफेयर। एकदम से पहाड़ों के बीच से छुप के बाहर निकलो, थप्पड़ मारो, गोली मारो, फिर से पहाड़ों में घुस जाओ। पिच्ड बैटल नहीं लड़ेंगे। तो अब राणा प्रताप ने यहाँ पे पिच्ड बैटल और ओपन फ्रंटल बैटल की टेक्निक को छोड़ के गुरिल्ला वॉरफेयर की टेक्निक को पकड़ लिया। और राणा प्रताप का रिजॉल्व बिल्कुल भी इंडिपेंडेंस के लिए यहाँ पे कम नहीं हुआ था, मुगल सोजरेनिटी उन्होंने मानी नहीं थी। ओके, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे राजपूत प्रिंसेस मुगलों की सेवा में थे, Akbar की सेवा में थे, क्योंकि Akbar ने इन राजपूत प्रिंसेस को बहुत इज्जत के साथ ट्रीटमेंट दिया था, रिलीजियस टॉलरेशन की पॉलिसी को अपनाया था, अपनी कोर्ट में इन राजपूत को काफी इज्जत दी जाती थी, काफी पैसा कमाते थे ये राजपूत, तो ओवरऑल Akbar के अंदर ये सेवा भी कर रहे थे। और प्लस Matrimonial Alliances तो यहाँ पे हुए थे, जिसके बारे में मैंने आपको पहले बता दिया। खास बात यहाँ थी ये थी कि जो राजपूत ऑनर था ना, एक तरफ एक ऐसा राजपूत था राणा प्रताप जो बिल्कुल ही मुगल डोमिनेशन को मानने को तैयार नहीं था, बिल्कुल लड़ने के लिए सामने खड़ा है, लेकिन इस रिजॉल्व के बाद भी राणा प्रताप की मदद के लिए ज्यादा राजपूत यहाँ पे आए नहीं, क्योंकि ज्यादातर राजपूत के लिए लड़ने की कोई वजह ही नहीं थी। वो ये देख रहे हैं कि अच्छी खासी ऑटोनॉमी मिली हुई है, हम अपने इलाके में राज कर रहे हैं, Akbar हमें ज्यादा कुछ कहता नहीं है, ऊपर से हमको इज्जत अलग देता है, तो हम क्यों बिना मतलब से Akbar से पंगेबाजी लें और उससे लड़ने को हो जाए। तो Akbar ने अपने अंपायर की जो नींव रखी थी ना, वो बड़ी जबरदस्त रखी थी। उसकी नींव इतनी स्ट्रांग थी कि उसके बीच में छेद कर पाना काफी मुश्किल हो रहा था यहाँ पे, किसके लिए, राणा प्रताप के लिए। और राणा प्रताप की मदद के लिए यहाँ पे कोई भी दूसरा राजपूत रूलर आया नहीं। बाकी राजपूत रूलर्स को लगा कि हमारा इंटरेस्ट इसी में अच्छा है कि भैया हम इस चक्कर में ना पड़े, हमें कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे Akbar के साथ लड़ाई करने की, ऐसा ये राजपूत रूलर्स समझ रहे थे। ठीक है, अच्छा इसके बाद क्या था, राणा प्रताप यहाँ अकेले ही थे, भले ही वो मुगल अंपायर को डिफाइन कर रहे थे, मतलब डेफियांस था, मुगल अंपायर के सामने झुक नहीं रहे थे, लेकिन ज्यादा राजपूत स्टेट्स यहाँ पे राणा प्रताप की मदद के लिए आए नहीं। ओके, हालांकि राणा प्रताप ने गुरिल्ला वॉरफेयर किया, बहुत सारे ऐसी मिलिट्री मेथडोलॉजीज को फॉलो किया जिसको आगे आने वाले समय में मलिक आम्बेर जो कि डेक्कन का जनरल था और शिवाजी जैसे लोग अडॉप्ट करेंगे। शिवाजी भी आगे आने वाले समय में गुरिल्ला वॉरफेयर करेंगे और यहाँ पे राणा प्रताप ने भी गुरिल्ला वॉरफेयर की टेक्निक को मास्टर किया था।
तो इतना इनफ है Akbar और राणा प्रताप की जो लड़ाई है इसके बारे में जानना। Akbar यहाँ पे राणा प्रताप के ऊपर बहुत लंबा प्रेशर डाला। राणा प्रताप की मृत्यु के बाद ऑलमोस्ट सारे डोमिनियंस Akbar के अंदर चले जाएंगे। डूंगरपुर, बांसवाड़ा, सिहोरी, ये सब इलाके वैसे भी मुगलों के कंट्रोल के अंदर आ चुके थे। तो राणा प्रताप के ऊपर जो आसपास के एलाइज डिपेंडेंट थे वो तक अब मुगलों की पकड़ में आते जा रहे थे। Akbar ने सीधे फ्रंटल अटैक लॉन्च नहीं किया राणा प्रताप के अंदर, क्योंकि उससे क्या होगा, काफी तबाही होगी, मारा काटी होगी, क्रुएलिटी होगी, उससे Akbar की इमेज खराब होगी। तो Akbar का क्या सीन था कि आसपास के जो छोटे मोटे मेवाड़ के अलाइज थे, राणा प्रताप के अलाइज थे, उनको Akbar धीरे धीरे करके अपनी तरफ मिलाता गया और राणा प्रताप को यहाँ पे कमजोर करता गया। उसको लगा था कि एंड में जब राणा प्रताप एक लिमिट से ज्यादा कमजोर हो जाएगा तो अपने हथियार डाल ही देगा, लेकिन राणा प्रताप भी एंड तक माने नहीं। जंगल से लेके वादी से वादी इधर उधर घूमते रहे। कुंभलगढ़ पे मुगलों का कब्जा हो गया, उदयपुर पे मुगलों का कब्जा हो गया। यहाँ पे राणा प्रताप को बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन भील चीफ्स का सपोर्ट था इनके पास, कुछ अफगान सरदारों का सपोर्ट था इनके पास। तो ये सब चलता रहा 1579 तक। 1579 तक ये जो राणा प्रताप थे वो काफी प्रेशर में रहे, लेकिन 1579 के पास बाद Akbar के सामने बड़ी प्रॉब्लम आ गई। Akbar के बिहार और बंगाल प्रोविंस में हो गया एक रेबेलियन, और अब इन रेबेलियन को दबाना बहुत जरूरी था। तो अब तक जो राजस्थान के ऊपर फोकस था, मेवाड़ के ऊपर जो फोकस था, वो फोकस भटक जाएगा यहाँ पे, क्योंकि अब Akbar के सामने एक और बड़ी प्रॉब्लम आ गई थी, और वो ये थी कि बिहार और बंगाल में जो रेबेलियन हो गया इसको कंट्रोल करो। और इस रेबेलियन के लिए एक बड़ी वजह थी Akbar का हाफ ब्रदर मिर्जा हकीम। मिर्जा हकीम पंजाब के इलाके में घुस आया और ओवरऑल Akbar को एक प्रकार का चैलेंज दे रहा था। Akbar के सामने एक बड़ी इंटरनल क्राइसिस थी। Akbar लाहौर गया ताकि नॉर्थ वेस्ट के इलाके पे अपने एम्पायर को कंसोलिडेट कर सके। लाहौर में वो 12 साल रहा और इस समय पे आप देखोगे कि राणा प्रताप के अगेंस्ट कोई भी मुगल एक्सपेडिशन नहीं भेजा गया 1585 तक, और उसके चलते यहाँ पे राणा प्रताप को मौका मिल गया। राणा प्रताप ने अपनी आसपास की टेरिटरीज को रिकवर कर लिया, कुंभलगढ़ को वापस ले लिया अपने कब्जे में, चित्तौड़ के आसपास के इलाके को फिर से अपने कब्जे में ले लिया यहाँ पे राणा प्रताप ने। फिर यहाँ राणा प्रताप ने अपनी खुद की एक कैपिटल बनाई शवंद नाम की, नियर मॉडर्न डूंगरपुर। पंद्रह में इक्यावन साल की उम्र पे ओवरऑल इनका निधन हो गया। कुछ इनको इंजरी लग गई थी बो को ठीक करते हुए, एक इंटरनल इंजरी की वजह से इनकी मृत्यु यहाँ पे हो गई। अच्छा, मेवाड़ के अलावा Akbar को और भी बहुत जगहों पे अपोजिशन देखने को मिला, जैसे मारवाड़ में Akbar को अपोजिशन देखने को मिला। जो मालदेव राजा था मारवाड़ का, उसकी पंद्रह सौ बासठ में हो गई मृत्यु, और उसके बाद उसके दोनों बेटों के बीच में लड़ाई हो गई कि गद्दी पर कौन बैठेगा।
अब जो रानी थी, जो मालदेव की फेवरेट क्वीन थी, उनका जो बेटा था चंद्रसेन, वो छोटा बेटा था, वो गद्दी पर यहाँ पे बैठा। लेकिन जो एल्डर ब्रदर्स थे आपके चंद्रसेन के, ओवरऑल जो दूसरे बेटे थे किसके, मालदेव के, उनकी Akbar के साथ बनती थी। तो Akbar ने यहाँ पे चंद्रसेन को प्रेशराइज किया कि आप अपनी कंट्री के कुछ हिस्से इन एल्डर ब्रदर्स को दो। चंद्रसेन ने दे तो दिए, बट ओवरऑल उसको पसंद नहीं आया। उसके अंदर भी वही राजपूत वाली भावना आ गई कि ये Akbar कैसे इंटरफेयर करता है मेरे काम में। तो ओवरऑल यहाँ पे रेबेलियन सा हो गया। ओके, तो अब यहाँ पे Akbar को लगा कि मारवाड़ पे डायरेक्ट कब्जा करने लगेगा। एक और बात, मारवाड़ पे Akbar एक्चुअली में डायरेक्ट कब्जा करना चाहता था। कुछ ऐसे स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स होते हैं जहां पे राजा ज्यादा ऑटोनॉमी नहीं देना चाहता, वहां पे वो खुद डायरेक्ट कब्जा करना चाहता है। और उसमें से एक जगह थी मारवाड़। चूंकि क्या था ना कि गुजरात जाने वाला जो स्ट्रेटेजिक रास्ता था वो जोधपुर से गुजरता था और जोधपुर से मारवाड़ में ही था, तो मारवाड़ के ऊपर कब्जा करना Akbar का लिए इंपॉर्टेंट था, इसलिए Akbar ने वहां पे कब्जा कर लिया और जोधपुर के ऊपर राय सिंह बीकानेरी को यहाँ पे बैठा दिया राज करने के लिए। ठीक है, चंद्रसेन ने वैलिएंटली रेजिस्ट किया, एक गोरिल्ला वॉरफेयर भी यहाँ पे वेज किया, बट ऑब्वियस ही बात है उसको फिर भागना पड़ा। मेवाड़ में जाके वो छुप गया, मुगल्स उसके पीछे पड़े हुए थे, चंद्रसेन भाग रहा था, मुगल्स पीछे भाग रहे थे। फाइनली चंद्रसेन की मृत्यु हो जाएगी 1581 में। ठीक है, और चंद्रसेन का जो बड़ा भाई था कौन, उदय सिंह, उदय सिंह को जोधपुर की गद्दी पर बैठा देगा कौन, Akbar. ओके, तो मालदेव का छोटा बेटा चंद्रसेन गद्दी पर बैठेगा। चंद्रसेन को पीछे पड़ के Akbar थोड़ी बहुत उसकी प्रॉपर्टी एल्डर ब्रदर्स में बंटवाएगा। चंद्रसेन मुगलों के अगेंस्ट यहाँ पे एक रिवॉल्ट छेड़ देगा। Akbar जबरदस्ती चंद्रसेन की पूरी टेरिटरीज के ऊपर कब्जा कर लेगा। चंद्रसेन भाग रहा होगा, Akbar दौड़ा रहा होगा। एक समय ऐसा आएगा कि चंद्रसेन की मृत्यु हो जाएगी और चंद्रसेन के ही बड़े भाई उदय सिंह को जोधपुर की गद्दी पर, जो कि मारवाड़ का सेंटर था, Akbar बैठा देगा। ठीक है, उदय सिंह की जो बेटी थी जगत गोसाई, जिसको जोधाबाई कहा जाता है, उसकी शादी Akbar के बड़े बेटे सलीम के साथ कराई गई थी। ये वो जोधाबाई नहीं है जिनकी Akbar के साथ शादी हुई है, वो कोई और है, हरकाबाई बोलते हैं उनको। ठीक है भाई, फिर यहाँ पे जो शादी हुई ना, इस शादी में बहुत सारे हिंदू प्रैक्टिसेस को भी अडॉप्ट किया गया। तो यहाँ पे राजा के घर में, मतलब Akbar के जो बेटे सलीम के घर में जब शादी हो रही थी, तो भाई ओवरऑल ब्राइड ग्रूम की जो पार्टी थी वो बारात लेके पहुंची, हिंदू प्रैक्टिसेस के साथ यहाँ पे शादी करवाई गई। और ये सब तब हो रहा था जब लाहौर में था Akbar. तो और इन सब चीजों से Akbar को कोई प्रॉब्लम नहीं थी, मुगलों को कोई प्रॉब्लम नहीं थी। तो इससे भी आप कह सकते हो कि जो मुगलों का सेक्युलर नेचर था Akbar के रेन के दौरान पे, ये यहाँ पे सामने आया। और सलीम भी आप कह सकते हो कि अपने एडमिनिस्ट्रेशन में सेक्युलर ही था, काफी हद तक अपने बाप के जैसा ही था। फिर बीकानेर और बूंदी के राजाओं के साथ भी Akbar के काफी सारे पर्सनल रिलेशंस थे। बीकानेर और बूंदी के राजाओं ने बहुत सारे मिलिट्री कैंपेन्स में Akbar का सपोर्ट दिया है। 1593 में जो बीकानेर का राय सिंह था, उसका जो दामाद था सन इन लॉ, वो पालकी से गिर के मर गया। तो उसके चलते राय सिंह से पर्सनली मिलने गया Akbar और उसके साथ बैठ के बातचीत की। और चूंकि ये हिंदू थे तो अब राय सिंह ऑफ बीकानेर का सन इन लॉ मरा है, तो सन इन लॉ की जो बहू होगी वो सती परफॉर्म करेगी। तो Akbar ने राय सिंह ऑफ बीकानेर को समझाया कि इसके बच्चे छोटे हैं, सती परफॉर्म करना यहाँ पे सही नहीं है। तो मतलब Akbar इस प्रकार से पर्सनल लेवल पे ये जो आपके राजपूत राजा वगैरह थे इनके साथ इंगेज करता था, ये अपने आप में एक बड़ी बात थी। और ये जो राजपूत पॉलिसी थी ना Akbar की, ये मुगलों के लिए भी बेनिफिशियल थी, ये राजपूतों के लिए भी बेनिफिशियल थी। सबसे पहली बात तो मुगलों को यहाँ पे राजपूत जैसे वॉरियर्स मिल गए जो कि मिलिट्री एक्सपेडिशंस में मुगल एम्पायर के एक्सपेंशन और कंसोलिडेशन में मदद कर रहे थे। At the same point of time Rajput को वो मिल गया जो इनको चाहिए था। राजपूत को मिला पैसा, राजपूत को मिला यहाँ पे डिग्निटी, राजपूत को मिला यहाँ पे ऑनर, और बहुत इंपॉर्टेंट पोस्ट पे यहाँ पे राजपूत बैठे थे, इंपीरियल सर्विस में थे और most of the important positions यहाँ पे राजपूत राजास के हाथ में थी। जैसे कि लाहौर का गवर्नर बनाया गया भगवंत दास अंबेर को, और इसका जो बेटा था मान सिंह, इसको बिहार और बंगाल का गवर्नर बनाया गया। बाकी आगरा, अजमेर और गुजरात जैसी इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक प्रिंसेस के जो इंचार्ज थे वो भी राजपूत रूलर्स को बनाए गए। जागीर दी गई इनको, किसी भी प्रकार से इनके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया गया। और जो Akbar की राजपूत पॉलिसी थी इसको जहांगीर ने भी फॉलो किया, शाहजहां ने भी फॉलो किया। इस पॉलिसी को तोड़ेगा औरंगजेब और एक रीजन बनेगा ये ओवरऑल मुगल एम्पायर के डाउनफॉल का। जहांगीर, जिसको आप प्रिंस सलीम ही बोलते हो, Akbar का जो बेटा था वो खुद एक राजपूत प्रिंसेस का बेटा था, तो राजपूत प्रिंसेस उसकी मदर थी। उसने खुद एक कचवाहा प्रिंसेस से शादी की जो कि जोधपुर की प्रिंसेस थी, और जैसलमेर और बीकानेर के राजघराने की जो प्रिंसेस थी इनकी शादी भी यहाँ पे जहांगीर से हुई है, और जहांगीर ने ओवरऑल इन हाउसेस को यहाँ पे काफी रिस्पेक्ट दी। तो ओवरऑल जहांगीर की पॉलिसी भी कुछ हद तक आप कह सकते हो कि Akbar की जैसी ही थी। ओके, अच्छा, क्या जहांगीर का ऐसा कोई अचीवमेंट है जो Akbar के सामने आप कह सकते हो कि कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो? जी हाँ, एक अचीवमेंट जहांगीर का यह था कि मेवाड़ के साथ जो मुगलों का डिस्प्यूट था वो खत्म हो गया था। राणा प्रताप आप गद्दी पर नहीं बैठे तो राणा प्रताप की जगह गद्दी पर बैठा था उसका बेटा अमर सिंह, ठीक है ना। और अमर सिंह के खिलाफ Akbar ने भी बहुत सारे एक्सपेडिशंस भेजे थे ओवरऑल कंडीशंस एक्सेप्ट करने के लिए। अमर सिंह इतना स्ट्रांग नहीं था, but strong enough to resist आप कह सकते हैं, जैसे तैसे करके वो अपने राजपाट को संभाल के बैठा था। तो जहांगीर Akbar के दौरान ही अमर सिंह से बातचीत करने के लिए भेजा गया था। तो राणा प्रताप की मृत्यु Akbar के समय पे ही हो चुकी थी। उसके बाद गद्दी पर बैठा अमर सिंह। अमर सिंह के साथ बातचीत करने के लिए खुद जहांगीर गया था। ओके, जहांगीर जब 1605 में गद्दी पर बैठा तो जहांगीर ने इस मैटर को एनर्जेटिक लिया। तीन सक्सेसिव कंपेन्स को यहाँ पे लॉन्च किया गया ताकि अमर सिंह की विल को यहाँ पे तोड़ा जा सके। ओके, फाइनली आप देखोगे कि जैसे तैसे करके ये जो मेवाड़ वाला इशू था, जो नेवर एंडिंग इशू था मेवाड़ के साथ, उसको यहाँ पे टेकअप किया गया। थ्री सक्सेसिव इशू यहाँ पे लॉन्च हुए, राणा की विल यहाँ पे टूटी नहीं।
फाइनली यहाँ पे जहांगीर चारों तरफ से प्रेशर डालने के लिए 1613 में खुद लड़ने पहुंचा। ऐसा नहीं था कि अमर सिंह ने यहाँ पे सरेंडर कर दिया था, अमर सिंह सरेंडर करने को तैयार नहीं था, लेकिन सीधे सीधे जहांगीर पहुंचा वहां लड़ने के लिए। और जहांगीर का बेटा जिसका नाम था प्रिंस खुर्रम शाहजहां, जो कि बाद में मुगल बादशाह बनेगा, वो भी यहाँ एक बड़ी आर्मी लेके पहुंचा। मैं आपको बता दूं जहांगीर काफी उम्र पे गद्दी पर बैठे हैं। Akbar 1605 में निपटे हैं तो काफी देर हो गई, और इनफैक्ट जहांगीर को काफी लड़ना पड़ा था गद्दी पर बैठने के लिए। जहांगीर को लगा मेरी तो जिंदगी बीती जा रही है, मेरा बाप ही गद्दी पर बैठा हुआ है। जहांगीर के बाद थे शाहजहां। तो जहांगीर ने एक प्रॉपर मिलिट्री एक्सपेडिशन लॉन्च किया अमर सिंह के अगेंस्ट। मुगल आर्मी बहुत स्ट्रांग थी, कंट्री की पॉपुलेशन डरी हुई थी मेवाड़ की, ओवरऑल एग्रीकल्चर र्यून हो रहा था। बहुत सारे जो मेवाड़ के सरदार थे वो मुगलों की तरफ आके मिल गए थे। जो राणा का सन था Karan Singh, he was proceeded who was deputed to proceed to Jahangir court was graciously received. कुल मिला के आप कह सकते हो कि राणा के ऊपर, अमर सिंह के ऊपर इतना प्रेशर आ गया था कि अमर सिंह को यहाँ पे सरेंडर करना ही पड़ गया। और सरेंडर करने के बाद जैसे तैसे अमर सिंह ने करण सिंह अपने बेटे को भेजा। सरेंडर करते समय इनको लगता है ना कि भाई हमारे ऑनर का क्या होगा, तो यहाँ पे जहांगीर ने बहुत इज्जत के साथ अमर सिंह के बेटे करण सिंह का स्वागत किया, उसको गिफ्ट वगैरह दिया, वो खुद उठ के जाके उसके साथ गले लगाने गया। तो कुल मिला के यहाँ पे जो राजपूत ऑनर था वो यहाँ पे डिस्टर्ब ना हो जाए, इस बात को जहांगीर ने इंश्योर किया। और मेवाड़ फाइनली आप देखोगे कि किसके डोमिनियन में जाएगा, मुगलों के डोमिनियन में। यहाँ पे एक बड़ी अच्छी चीज हुई, जहांगीर ने राणा अमर सिंह को इस बात के लिए फोर्स नहीं किया कि वो पर्सनल होमेज पे करे, मतलब सामने आके जहांपना झुक के बोलना जरूरी नहीं है। इनफैक्ट जब राणा अमर सिंह का बेटा पहुंचा करण सिंह, तो उसको उठ के गले लगाए जहांगीर ने। तो नीचे झुक के आप कह सकते हो सलाम वाले वाला काम यहाँ पे करने की जरूरत नहीं थी। थोड़ा यहाँ पे मुगल बादशाह ने भी अपने आप को अमेंड किया। प्रिंस करण को यहाँ पे 5000 की मनसबदारी दी गई, जो कि जोधपुर, बीकानेर और अम्बेर के रूलर्स को दी गई थी। और ओवरऑल मुगल एम्परर को 1500 सवारों के साथ यहाँ पे प्रिंस करण सिंह सर्व करेगा। मेवाड़ और चित्तौड़ की टेरिटरीज इनको रिस्टोर कर दी गई और आगे आने वाले समय में आप देखोगे चित्तौड़ मेवाड़ मुगलों के लिए ईमानदार बने रहेंगे, वफादार बने रहेंगे। तो भाई ये जो कंसोलिडेशन का टास्क था, खासकर मेवाड़ को मुगल डोमिनियन से मिलाने का टास्क था, ये शुरू तो Akbar ने किया था, लेकिन इसको खत्म किया जहांगीर ने। तो ये हमने यहाँ पे इस पर्टिकुलर वीडियो में देखा। अगली वीडियो में देखेंगे rebellions and further expansion of the Mughal empire. Mughal empire में कौन-कौन से मेन रेबेलियंस हुए हैं और आगे कैसे एक्सपेंशन होगा मुगल एम्पायर का जहांगीर के दौरान, इसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। Thank you for watching friends. Video को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें, हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, उससे खासा मदद मिलती है। Have a great day, good bye, ध्यान रखिए।